चलो भई वीकेंड के बार पे कुछ चीजे इस बार क्लियर होती हुई सी नजर आ रही है जैसे कि ईशा इशा के बारे में इस बार वीकेंड के बार पे बात की जा रही है और सलमान सर उनसे बात करेंगे कि भई आप जो वो चीप वाली बात कर रही थी आपने करनवीर से बुरी दिख रही थी, आप बुरी लाइट में दिख रही थी, आप नेगेटिव दिख रही थी, ईशा और ईशा ये सारी चीजे सुनके बिलकुल शौक में हो जाएंगी, क्योंकि वक्के में उनको अंदाजा नहीं है, कि वो जब करन से बात कर रही थी, चीप वाली लाइन करन ने खा कि मैं पास आऊंगा, तो वो तुम्हारे लिए चीप हो जाएगा, और ईशा ने जाके रजट और अविनाश को जो बोला कि करन ऐसा बोल रहा है कि मैं आऊंगा और वहां पे मैं चीप हरकते करूंगा, ऐसा अविनाश को ईशा ने बोला, जहां पे अविनाश औ और इशा के एक्स्पोजर का मतलब है कि बहुत सारे लोग इंतजार में थे कि भाई ये लड़की कंटीन्यू बिचिंग करती रहती है कंटीन्यू करल वीर से इसको ऐसा लगता है कि जैसे इसकी कोई पॉस्नल खुननस है करन से और उसके बारे चुगलिया करती रहती इसके बारे में बात कब की जाएगी तो फाइनली वो समय आ गया है जब ईशा से भी बात की जाएगी कि वहाई इतनी चुगलियां क्यों अरे अगर आपको प्रॉब्लम है तो जाके मुह पे लड़ो ना पीठे पीठे बैठ के ये तो है ही ऐसा इसके अंदर गट्स नहीं है दम नहीं है बेकार है ये माचिस की तिली है मिट्टी का तेल है कब तक करते रहोगे आगे बढ़ो कु